आज की जो हमारी वीडियो होगी वो होगी लौकी के पौधे के ऊपर। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आप गर्मियों के मौसम में अपनी लौकी के पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फल और फूल कैसे पा सकते हैं। तो स्वागत है आप सभी का हमारे green pari gardening channel पर। तो दोस्तों जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं, ये जो लौकी का पौधा है ये पूरी तरीके से फूलों और फलों से भरा हुआ है। आप भी इसी तरीके से अपनी लौकी के पौधे से इतने ज़्यादा फल और फूल पा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, ये जो लौकी का पौधा है ये पूरी तरीके से ग्रीन और हेल्दी बना हुआ है। आप देख सकते हैं इसकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है और इस पर ढेर सारे छोटे बड़े फल और फूल आए हुए हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पर ये एक फल आया हुआ है और इसके अलावा इस पर ढेर सारे और भी फल आए हुए हैं। चलिए मैं आगे आपको वीडियो में दिखा देता हूँ। और दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे अपने लौकी के पौधे की केयर टिप्स के बारे में कि हमें गर्मियों में लौकी के पौधे की केयर कैसे करनी है। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि इस टाइम पर बहुत ज़्यादा धूप निकलने के कारण हमारा जो पौधा है वो अच्छी तरीके से ग्रो नहीं कर पाता है। तो दोस्तों हमें सबसे पहले क्या करना है कि हमें अपने लौकी के पौधे में हमेशा पानी की नमी बनाए रखनी है, जिससे कि हमारे पौधे की जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी तरीके से चले और पौधा भी अच्छी तरीके से ग्रो करता रहे, जिससे कि अपनी लौकी के पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फल और फूल पा सकें। और इसके अलावा दोस्तों हमें अपने लौकी के पौधे की जो मिट्टी है उसकी लगभग 10 से 15 दिन बाद एक बार अच्छी तरीके से गुड़ाई करनी है। गुड़ाई करने से हमारे पौधे की जो जड़ है वो अच्छी तरीके से ग्रो करती है, जिससे कि हमारे पौधे पर जो फल और फूल आते हैं वो भी अच्छी तरीके से ग्रो करते हैं। और इसके अलावा दोस्तों हमें अपने पौधे में समय-समय पर फर्टिलाइज़र भी यूज करते रहना चाहिए। फर्टिलाइज़र यूज करने से हमारे पौधे पर बहुत ज़्यादा फल और फूल आते हैं और हमारे पौधे की जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी तरीके से चलती है। तो चलिए दोस्तों आगे मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि मैंने इस लौकी के पौधे में कौन सा फर्टिलाइज़र यूज किया है, जिससे कि ये जो लौकी का पौधा है ये पूरी तरीके से फल और फूलों से भरा हुआ है। दोस्तों ये जो फर्टिलाइज़र है ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है और इस फर्टिलाइज़र को आप भी यदि अपने लौकी के पौधे में यूज करते हैं तो आपका जो लौकी का पौधा है वो पूरी तरीके से इस पौधे की तरह लौकी और फूलों से भर जाएगा। तो चलिए आपको बता देता हूँ फर्टिलाइज़र के बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सामने मेरे हाथ में देख पा रहे हैं, ये है लिक्विड seaweed_fertilizer, जो कि एक बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है। यदि आप इसको अपने लौकी के पौधे में यूज करते हैं तो आपका जो लौकी का पौधा है वो पूरी तरीके से फल और फूलों से भर जाएगा। पौधे की जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी तरीके से चलेगी। और दोस्तों, इसे यूज करने के लिए आपको लगभग एक लीटर पानी लेना है और लगभग चार से पाँच एम एल seaweed_fertilizer लेना है। इसको अच्छी तरीके से पानी में घोलने के बाद आप अपने पौधे में इसका यूज करें। लेकिन यूज करने से पहले आप अपने जो लौकी का पौधा है उसकी एक बार अच्छी तरीके से गुड़ाई ज़रूर कर रहे हैं और उसके बाद इसका यूज करें। और दोस्तों, यदि आपके पौधे पर जो फूल आते हैं वो फल बनने से पहले ही झड़ जाते हैं तो आप इस फर्टिलाइज़र का यूज करते हैं तो वो भी नहीं झड़ेंगे और वो अच्छी तरीके से फल में कन्वर्ट हो जाएंगे। और दोस्तों, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। और आज की ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। हम आपसे फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.